हलो गाईज, वेलकम बैक टू मैं चैनल, तो कैसे हैं आप सब लोग आशा करती हूँ, आप सब लोग अच्छे होंगे आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ फुल ग्रोध आंपिट वेक्सिंग वीद रिका अलोवेरा वेक्स जो की काफी अच्छी वेक्स है और गाईज, अगर आपके पस कोई सेंस्टिफ स्किन वाला क्लाइट आ रहा है तो आप इसको इसली यूज कर सकते हैं क्योंकि इस पर मेंशन किया गया है कि यह सेंस्टिफ स्किन के लिए बहुत अच्छी है वीडियो के स्टाटिंग में ही प्रोडेक्ट मैंने आपको दिखा दिये हैं वेक्सिंग करने के लिए मैंने लिया है रिका का pre waxing gel after use के लिए लिया है after waxing lotion wax को ऐपनी heater में डालकर गरम कर लेना है waxing strip मैंने रिका ब्रांड की यूज की है application के लिए मैंने wooden का spatula यूज किया है और गाइज wax काफी अच्छी है अगर आप किसी अच्छी wax के बारे में सोज रहे हैं तो आप इसका यूज कर सकते हैं सबसे पहले हम सकिन को क्लीन करेंगे क्योंकि आप क्या है क्या है विप टी हो जाती है काफी ज़्यादा स्वेटिंग और सको आ रही होती है तो आप अगर आपके पास प्री वैक्सिंग यह नहीं तो आप simple water का use करके उसमें डेटोल डालकर अच्छे से skin को पहले clean करें मैंने यूज किया है Rika का pre waxing gel इसका use करने से client की skin में जितनी भी mail गंदगी जमी रहती है वे बहुत अच्छे तरीके से clean हो जाती है और अगर client की skin में moisture हो नमी हो तो वे भी बहुत अच्छे तरीके से control म में आ जाता है और वैब place dry हो जाता है जहां हमने wax करनी है और देखे काफी heavy growth है इनकी इन्होंने 4 months से waxing नहीं करवाई और इनकी growth बहुत ज्यादा already आती ही है पर यह करवाती रीका wax ही है पर monthly नहीं करवाते हैं कई बार कई लोगत क्या होता है कि नहीं पालर में चक्कर हम प्रहाम क्लाइंट सजेस्ट कर सकते हैं कि उन्हें अगर इतनीज्यादा है वह कर लेनी चाहिए और अगर नहीं करवा सकते तो दो महीने में तो एक बार वैक्स जरूर करवा ले क्योंकि इतनी ज़्यादा हैवी ग्रोथ में वैक्स करवाने से बाद में पेन उनी को होता है प्रोपर तरीके से हमने प्री वैक्सिंग जेल लगा कर स्किन को ड्राय कर लिया था उसके बाद इतने लंबे बालों में जब वैक्स करते ह तो client को काफी pain होता है तो ऐसे में आपने scissor से hair को cut कर लेना है पर guys जब आप cutting करते हैं तो आपने ध्यान देना है कि बहुत सारे hairs आपने नहीं cut कर देने के वर उपर-उपर से hair cut करने हैं कई बार क्या होता है कि cut करने का मतलब यह समझ बैठते हैं कि proper जड़ों के पास से cut कर देंगे तो आपको waxing करना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि फिर hair proper तरीके से wax की पकड में नहीं आएंगे तो उपर-उपर से ही hair मैंने cut कर दिये हैं और अच्छे से skin को dry कर लिया है अब मैंने थोड़ा सा talcum powder भी लगाया है क्योंकि इतना कुछ करने के बाद भी client की skin में म moisture है तो आपने बहुत अच्छे तरीके से चेक करना है और कई लोग बोलते हैं कि मैं gloves use करो तो gloves use करने के बाद एक तो हमारे को पता ही नहीं चलेगा कि client की skin में sweating तो नहीं आ रखी दूसरा क्या होता है gloves जो होते हैं wax से चिपक जाते हैं ब्राजिलियन wax में gloves use कर सकते हैं पर wax की application की है मैंने hair की direction के इसाब से थोड़ी ठीक application करनी है हलका सा rub किया और हलका सा pressure डाला उसके बाद skin को अच्छे से मैंने अपनी student से hold करवाया है client को भी hold करने के लिए बोला है उसके बाद मैंने opposite direction में waxing strip को pull कर दिया है देखी कितने अच्छे तरीके से इनके hair remove हो गए है और guys अब जो hair इनके रह गए हैं उनकी direction नीचे की side है तो wax की application मैं नीचे की side करूँगी wax की application आपने हमेशा hair की direction के हिसाब से करनी है और guys अगर आपको लग रहा है na client के hair की direction different है तो आप सोचे कि एकी बार में side में wax लगा दे और hair remove हो जाएंगे तो ऐसे में hair तो remove हो जाते ह है पर client को काफी ज़्यादा pain होता है और hair जड़ से नहीं remove होते कुछ roots टूट जाते हैं तो आपने हमेशा hair direction के हिसाब से ही काम करना है तो देखे रीका wax अगर आप यूज़ कर रहे है ना one time में ही probe पर सारे के सारे hair remove हो जाते हैं पर अगर आपको लग रहा है कि client के कुछ hairs रह गए हैं और आप रीका वैकस लगाई है तो कभी भी आप इस वैक्स की रियाप्लिकेश्ण सारे में ना करें केवल वही पर आपने वैक्स की reapplication करनी है जहां hair रह गई हैं के एक-एक-दो-दो hair रहे गए हैं तो मैंने कहीं वहीं पर wax लगाई है अगर आप सोचें कि सारे में wax की reapplication करके hair remove हो जाएंगे तो अगर आप सारे में wax की reapplication कर देंगे न तो hair तो remove हो ना हो client की skin निकल जाएगी क्योंकि रीका वैक्स बन टाइम में ही आप मैं यूज़ कर रही हूँ रीका का आप्टर वैक्सिंग लोशन इससे क्या होगा क्लाइट की स्किन में जितनी भी एक्स्ट्रा वैक्स लगयोगी है वैब रिमू हो जाएगी और क्लाइट की स्किन में काफी अच्छा रिलीफ भी मिल जाएगा और आपके पास आप्टर वैक्सिंग लोशन नहीं है तो आप कोकोनेट ओयल का भी यूज़ कर सकती है उससे भी क्या होगा स्किन में से एक्स्ट्रा वैक्स रिमू हो जाएगी तो आपको रिका वैक्स की साइड ही जाना चाहिए क्योंकि रिका वैक्स से जो होती है हेर ग्रोथ दीरे-दीरे कम होनी स्टार्ट हो जाती है जब हम सिंपल वैक्स का यूज़ करते हैं तो हमारे जो हेर होते हैं उपर से ही रिमू हो जाते हैं पर जब रिका वैक्स का यूज़ किया जाता है तो hair growth under root तक remove हो जाती है, hair जो आता है काफी late आता है और जिनकी बहुत heavy growth है, अगर बैर रिका वैक्स का यूज़ मंतली करवाते हैं, टू मंत में करवाते हैं, तो उनकी hair growth दीरे दीरे काफी कम होनी शुरू हो जाती है, simple wax का यूज़ करने से क्या होता है, hair growth वन वीक में आने स्टार्ट हो जाती है, अगर आप बैर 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 तो आपके hair 15 days बाग आने स्टार्ट होते हैं, simple wax का जब हम यूज़ करवाते हैं, तो केवल 32-40% tanning remove होती है, पर guys अगर आप रिका wax यूज़ करवा रहे हैं, तो आपकी tanning 62-70% बहुत अच्छे तरीके से remove हो जाती है, skin काफी neat and clean हो जाती है, और guys यह जो wax है, oil based wax होती है, इस wax को use करवाने के बाद आपकी skin में किसी तरीकी की कोई dryness नहीं होती, और अगर आपकी skin sensitive है, तो आप ध्यान दे कि आप इस wax का use ना करवाएं, क्योंकि sensitive skin पर sensitive skin वाली wax भी कई बर काम नहीं करती, क्योंकि उनकी skin peel होने के chances रहते हैं, तो आप simple wax की side जाएं, अगर आपको लग रहा है कि मेरी skin sensitive है, मुझे wax suit नहीं करेगी, तो आप patch test करवाएं, patch test चे यह benefit होगा कि आपको पता चल जाएगा कि आपको wax suit की या नहीं, क्योंकि पूरी wax करवाने की बाद अगर आपको skin problem हो रही है, तो इसमें आपको problem बढ़ भी सकती है, कई बार काफी लंबे time तक skin में होने वाले दाने भी ठीक नहीं होते, skin peel हो जाती है, तो आप ध्यान दें, अगर आपकी skin sensitive है, तो आप एकदम चे रिका wax की side ना जाएं, पहले आप patch test करवाएं, तब ही आपने रिका wax करवानी है, गाइस दूसरी side भी मैंने skin को बहुत अच्छे तरीके से clean कर लिया है, अब hair direction इस side की भी पूरी की पूरी उपर की side है, तो ऐसे में अगर आपको लग रहा है कि client की सारी की सारी hair direction उपर की side है, और काफी कम hair है, तो आप one time में ही सारी की सारी hair remove कर सकते हैं, आप देखिए hair cut करने के बाद भी इनके hair काफी ज़्यादा ठीक दिखाई दे रहे हैं, और इतने लंबे time के बाद जो hair होते हैं, उनकी roots काफी मजबूत हो जाती हैं, तो ऐसे में आपने सारी hair एक साथ remove नहीं करने क्योंकि उससे client को काफी pain हो सकता है, तो आपने क्या करना है, hair को divide कर लेना है, चाहे hair direction एक side है, one time में भी हम सारे के सारे hair remove कर सकते हैं, पर client का भी आपने देखना है कि वह pain बरदाश कर सकता है या नहीं, जब इतना लंबा hair जड़ से निकलता है, तो pain होता ही है, क्योंकि यह reka wax है, under root तक hair remove करेगी, कर रही हूँ, hair की direction के हिसाब से, उसके बाद waxing strip लगाई है, हलका सा रब किया है, क्योंकि यह जो wax है, बहुत अच्छे तरीके से, हलका सा रब करते ही hair को पकड़ लेती है, उसके बाद client से भी skin hold करवाई है, अपने student से भी करवाई है, opposite direction में waxing strip को pull कर दिया है, मैंने skin को hold नहीं किया, क्योंकि अल्रेडी दो साइड से skin बहुत अच्छे तरीके से स्टर्च हो चुकी है, देखे, one time में ही बहुत अच्छे तरीके से hair remove हो जाते हैं, बस आपने बहुत अच्छे तरीके से hair remove हो जाते हैं, उनकी direction भी उपर की side है, अब जो hair रह गए हैं, वहाँ पर हम लगाएंगे wax, यह था रिका wax की पूरी detail knowledge, और guys अगर आप मेरे चैनल पर first time visit कर रहे हों, तो आपको मेरे चैनल पर पालर में जो भी काम होता हूं, सब topics related videos मिल जाएंगी, चाहे वह bleach हो, facial हो, detail हो, waxing हो, और waxing से related तो मैंने lots of videos upload कर रखी हैं, हर type की wax के बारे में मैंने अपने चैनल में detail से बता रखा है, तो please अगर आपको मेरे चैनल की वीडियो useful लगे, तो वीडियो को like करें, share करें, साथ में चैनल को subscribe भी कर दें, और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि आने वाली latest वीडियो की notification आपको time to time मिलती रहें, और guys मेरे चैनल पर 2 lakh subscribers कम्प्लीट हो चुके हैं, उसके लिए thank you, thank you so much, इसी तरीके से मेरे चैनल पर अपना सा योग एंड स्पोर्ट बनाए रखें, तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी next वीडियो में, ओके take care, bye bye, thanks for joining, thank you so much,